नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HiIQ Education में। मेरा नाम प्रिय है और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं average यानी कि औसत। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है ये बताने की ज़रूरत है नहीं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि कोई भी एस्पिरेंट जब average का चैप्टर शुरू करते हैं तो पहले ही पेज पे उनको बहुत सारे फॉर्मूले देखने को मिलते हैं। जब आप अगला पेज पलटिए तो आपको फिर से बहुत सारे फॉर्मूले देखने को मिलेंगे, यानी कि ऐसा लगता है कि average में सिर्फ फार्मूलाज ही हैं और हमको क्या करना है कि सारे फार्मूलाज रटने ही रटने हैं। अब ये तो एक चैप्टर हो गया, इसके अलावा बहुत सारे चैप्टर्स, बहुत सारे फार्मूले, यानी कि मैथ्स में खूब सारे आप फार्मूले रटते जाइए। और जब आपको फार्मूला याद ना हो एग्ज़ाम में बैठे हुए, एग्ज़ाम का जो प्रेशर हमारे पास होता है एग्जामिनेशन हॉल में, और उसकी वजह से आपका क्वेश्चन सॉल्व ना हो तो वो एक अलग ही फ्रस्ट्रेशन देता है। जो क्वेश्चन आप सॉल्व भी करने वाले होंगे वो भी आप अटक जाएंगे because कि आपने वैसे क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया because आपको फार्मूला याद नहीं आया। इसलिए मेरा जो नज़रिया है मैथ्स को देखने का वो बिल्कुल अलग है। मैं फार्मूले से जितना ज़्यादा बचना चाहूँ उतना बचना चाहता हूँ और अलग तरीक़ों से क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहता हूँ कि फार्मूला का इस्तेमाल हो ही ना। आप इस चैप्टर में देखेंगे कि किसी भी तरीके का कोई फार्मूला हमने इस्तेमाल नहीं किया और एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले ऐसे बहुत सारे सवाल जो रेपिटेटिव नेचर के आते ही रहते हैं, मतलब इसी टाइप के क्वेश्चंस हर साल आपको अलग-अलग ढंग से पूछा जाएगा, घुमा फिरा के थोड़ा बहुत, लेकिन नेचर तो क्वेश्चन का वैसे ही रहता है। हम बिना किसी फॉर्मूले की मदद से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और वो भी मिनिमम टाइम लेके। जितना आप ट्रेडिशनल तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जो टाइम लगाते थे, आप उससे वन थर्ड टाइम में भी ये क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। अगर आपने इन फॉर्म तरीकों को अच्छे से कमांड कर लिया तो आप 30 से 40 सेकेंड में कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि हमने average को निकालना कैसे होता है। अगर हम ट्रेडिशनल तरीकों की बात करें तो average क्या होता है? average का डेफिनेशन होता, होता है sum of numbers divided by number of terms. ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, यानी कि औसत क्या होता है कि आपके पास जितने भी नंबर्स दिए गए हैं उनको सबको सम कर लीजिए, जोड़ दीजिए और उसके बाद जितने भी सम है उनसे डिवाइड कर दीजिए। उदाहरण के तौर पे जैसे ये वाला देखते हैं, अगर आपको इस पहला क्वेश्चन देखते हैं कि batsman score 35, 45, 37 run in first, second and third inning respectively, find average run in three innings. एक बल्लेबाज ने पहली, दूसरी और तीसरी पारी में 35, 45, 37 रन बनाए तो तीन पारियों में औसत रन ज्ञात करिए। अगर आपने ये वाला मेथड नहीं सीखा, आप किसी से भी पूछेंगे तो जनरली क्या होता है कि 35 और 45 को 47 को जोड़ देते हैं और 3 से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि average का तो डेफिनेशन ही यही है। average का डेफिनेशन है सम ऑफ नंबर्स, ये जितने भी नंबर्स दिए उनको सम करिए और जितने भी नंबर्स हैं उनसे डिवाइड कर दीजिए। लेकिन ये मेथड टाइम कंज्यूमिंग है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही छोटे डिजिट है, मे बी आप शायद एक मिनट के अंदर में कर लें, लेकिन ये तब भी टाइम कंज्यूमिंग है। हमने क्या करना है, हमने एक अलग अप्रोच से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, देखिए पहले हम average का डेफिनेशन देखते हैं कि हमारे भाषा में average कहते किसको है। हमारे क्या भाषा में जनरली average की डेफिनेशन क्या होती है? Equal distribution of things among each and every person who is included in the group. मतलब जो भी ग्रुप में आपके पास लोग हैं या जो भी हैं, उनमें आपने क्या करना है, इक्वली सब में बराबर बराबर बांट देना है, वही तो औसत कहलाता है। जैसे हम बात करते हैं धोनी जी की, धोनी जी का average है पचास, तो इसका ये मतलब नहीं है कि उन्होंने पचास रन हर पारी में मारा है, किसी में ज़ीरो मारा है, किसी में सौ मारा है, किसी में डेढ़ सौ मारा है, लेकिन हम average के तौर पे क्या कहते हैं, पचास। इसका मतलब क्या है कि हमने सब में, हम ये सोचते हैं कि सब में उन्होंने पचास पचास मारा है, मतलब हर इनिंग में हमने रन्स को डिवाइड कर दिया है। तो हमने यही अज्यूम करके चलना है कि जब भी हम average के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, हम सब में बराबर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। जैसे कि आप ये देखिए, इसका average अगर निकालने को बोला जाए तो आप क्या करेंगे, दस पंद्रह बीस को जोड़ के और तीन से डिवाइड करिए। नहीं, आप देखिए यहाँ पे मुझे लगता है कि average फिफ्टीन के आसपास होना चाहिए, चौदह पंद्रह सोलह इसी के आसपास होना चाहिए। मैं मान लेता हूँ कि मेरा average चलिए फिफ्टीन है। मैं क्या करता हूँ, अगर फिफ्टीन मैंने average मान लिया है तो ये जो बीस है हमारे पास, इसके पास फिफ्टीन से फाइव ज़्यादा है, तो ये वाला फाइव मैं इसको दे देता हूँ। अब ये टेन ना होके फिफ्टीन हो गया, बीच वाले को हमने कुछ किया नहीं, ये पंद्रह ही रह गया, इसका पाँच निकाला था, ये भी पंद्रह हो गया। आप देखिए ये सभी के सभी पंद्रह हो गए। एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया था मैंने समझाने के लिए जस्ट, ये सभी के सभी पंद्रह हो गए, यानी कि average हमारे पास पंद्रह हो जाता है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे अगर आप डिजिट्स देखेंगे दस पंद्रह बीस, आप इसको जोड़ के भी निकाल सकते थे, तो वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था। या यहाँ से हमने क्या किया, जो ज़्यादा दिखता है हमको average से उसका ज़्यादा निकाल के उसको दे देते हैं जहाँ पे कम था। बस यही सारे मेथड हमने यहाँ पे यूज़ करने हैं। जैसे कि आप ये देखिए, इसका हमने average कैसे निकालना है। यहाँ पे पैंतीस है, पैंतालीस है, सैंतीस है। हमको लगता है कि average कोई, देखिए ये पैंतीस है, ये पैंतालीस है, सैंतीस है, इसका मतलब पैंतीस से ऊपर ही average होगा। तो मान लेते हैं इस केस में कि हमारा average तो पैंतीस से ऊपर दिखता है, पैंतीस से ऊपर दिखता है, यानी कि थर्टी फाइव प्लस में ही कुछ average होगा। ऑप्शंस भी देखिए सारे थर्टी फाइव प्लस में ही दिए हैं। तो ये वाला आप नंबर देखिए, ये तो इसको हम छेड़ते नहीं क्योंकि हमने मान लिया है कितना, हमने मान लिया कि हमारा average पैंतीस हो सकता है। इसको देखिए, ये ये दस ज़्यादा है, जितना हमने माना था उससे दस ज़्यादा है ये, और ये दो ज़्यादा है, यानी कि टोटल कितना ज़्यादा है, टोटल है बारह ज़्यादा है। बारह को इन तीनों में डिवाइड कर दीजिए तो आपके पास क्या पड़ेगा, चार चार सबको पड़ेगा, यानी कि चार इसमें ऐड कर दीजिए तो average कितना हो गया, थर्टी नाइन। ये आपके पास ऑप्शन नंबर सी। ये समझ में आया आपको? दस इसके पास ज़्यादा था, दो इसके पास ज़्यादा था, यानी कि टोटल बारह ज़्यादा था। बारह को हमने डिवाइड कर दिया तीनों में तो चार चार पड़ा हर एक को, पैंतीस हमने पहले ही मान लिया था तो चार ये average हो गया थर्टी नाइन।
ये क्वेश्चन करते हैं, आपको थोड़ा और समझ में आएगा कि average के क्वेश्चंस किस तरीके से निकाले जाए इस मेथड को यूज़ करके। Average of marks obtained in an examination by eight students was 51 and by nine other student was 68. What is the average mark of marks of all the students? एक परीक्षा में आठ छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का औसत इक्यावन था और नौ अन्य छात्रों द्वारा अड़सठ था। सभी छत्र सत्रह छात्रों का औसत अंक क्या है? ये क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा और सबको लग रहा होगा कि हमने क्या करना है, हमने क्या करना है। आठ स्टूडेंट्स का था तो आठ गुने इक्यावन प्लस नाइन इंटू सिक्सटी एट और डिवाइडेड बाई सत्रह, ये हमारे पास बन जाता है average का जो फॉर्मूला होता है, यानी कि सम ये और नंबर्स ये। क्या हमने इस तरीके से करना है? हमने ऐसे नहीं करना। इसकी कैलकुलेशन करने बैठिए, खूब सारा टाइम लगाइए और अपना एग्जामिनेशन ख़राब कर लीजिए। तो इस तरीके से हमने नहीं करना, हमने कैसे करना है चलिए देखते हैं। इसमें से देखिए हम क्या करते हैं कि ये दो ग्रुप्स हैं, है ना, आठ बच्चों का एक ग्रुप है और यहाँ पे नौ बच्चों का एक ग्रुप है। आठ ग्रुप जो बच्चे हैं, आठ ग्रुप वाले, उनका औसत था इक्यावन और नौ ग्रुप वाले जो बच्चे थे उनका औसत था अड़सठ, सिक्सटी एट। तो हम मान लेते हैं सबका हमको औसत निकालना है, इन सबका औसत निकालना है सत्रह बच्चों का। तो ये मान लेते हैं कि मान लीजिए सबका औसत इक्यावन से, इक्यावन से तो ज़्यादा ही होगा ना, क्योंकि यहाँ पे अड़सठ है तो सबका औसत तो इक्यावन से ज़्यादा ही होगा। तो मान लेते हैं कि औसत कितना था, इक्यावन। अब देखिए यहाँ पे ये तो ठीक है, यहाँ पे इक्यावन तो है ही है, लेकिन ये वाले ग्रुप में ये यहाँ पे इक्यावन से सिक्सटी एट है, यानी कि सत्रह ज़्यादा है, यानी कि सत्रह हर किसी के पास सत्रह सत्रह ज़्यादा है। और यहाँ पे टोटल है कितने, टोटल नाइन ऐसे बच्चे हैं जिनके पास सत्रह सत्रह मार्क्स ज़्यादा है। ये टोटल मार्क्स है, नॉट की average. अब इन्हीं टोटल को आपको सब में बांटना है। ये सब कितने हैं, सत्रह सत्रह बच्चे हैं, इन सब में बांटेंगे तो एक बच्चे को पड़ेगा नौ। हमने माना था इक्यावन, अब हर बच्चे को नौ पड़ रहा है, यानी कि टोटल कितना हो जाएगा साठ, सिक्सटी। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आपको समझ में आया ये मैंने कैसे किया? फिर से रिपीट पे देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमने इसको भी इसी मेथड से सॉल्व करना है। मैंने यहाँ पे लिख दिया है four boys and three girls spent rupees one twenty on an average, of which boys spent rupees one fifty on an average. Then what is the average amount spent by the girls? चार लड़के और तीन लड़कियां औसतन एक सौ बीस रुपये खर्च करते हैं, जिसमें से लड़के औसतन डेढ़ सौ रुपये खर्च करते हैं, तो लड़कियां द्वारा खर्च की गई औसत राशि क्या है? देखिए यहाँ पे देख लीजिए, मान लीजिए किसी पिकनिक पे चार लड़के और तीन लड़कियां गए हैं, तो इन सब ने औसत कितना पैसा खर्चा किया? कहा जाता है कि चलिए जी एक सौ बीस रुपया खर्चा किया सबने।
लेकिन बाद में पता चला कि नहीं, जो चार लड़के थे उन्होंने औसत डेढ़ सौ रुपया खर्चा किया, मतलब हर लड़का डेढ़ डेढ़ सौ रुपया खर्चा किया। लेकिन फिर हमने औसत देखा, औसत तो 120 का है, इसका मतलब लड़कियों ने कुछ कम किया है, लड़ चार लड़कों ने डेढ़ सौ किया है, तो लड़कियों ने तो ज़रूर कम किया होगा क्योंकि औसत तो सिर्फ 120 का ही है और लड़कों ने क्या किया, औसत से ज़्यादा खर्चा किया है। तो हमको यही निकालना है कि तीन लड़कियों ने जितना पैसा खर्चा किया, बताइए औसत क्या है। तो इस क्वेश्चन को भी हम इसी तरीके से सॉल्व करते हैं जैसे हमने पिछला क्वेश्चन सॉल्व किया था। देख लीजिए, यहाँ पे हर लड़का हर लड़का क्या कर रहा है, औसत से तीस रुपया ज़्यादा खर्चा कर रहा है। टोटल लड़के कितने हैं, टोटल लड़के हैं हमारे पास चार, चार लड़के तीस तीस रुपया, मतलब टोटल एक सौ बीस रुपया खर्चा कर रहे हैं। और तीन लड़कियों में अगर आप बांट देंगे तो ये क्या पड़ेगा आपको, चालीस, यानी कि हर लड़की औसत से चालीस रुपया कम खर्चा कर रही है। यानी कि 120 से अगर आप 40 निकालेंगे तभी आपके पास आंसर आ जाएगा 80, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। हर लड़की क्या करिए औसत से, क्योंकि अगर ये ज़्यादा है औसत से तो दूसरा वाला ग्रुप तो कम होगा ना, तभी तो आप औसत 120 मेंटेन कर पाएंगे। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आंसर क्या हो जाएगा, 80। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, average expenditure of a man for the first five month is rupees one twenty and for the next seven month is rupees one thirty. What is his monthly average income if he saves rupees two ninety in that year? पहले पाँच महीनों के लिए एक आदमी का औसत खर्च एक सौ बीस रुपया है, अगले सात महीनों के लिए एक सौ तीस रुपये है। यदि वह उस वर्ष दो सौ नब्बे रुपये बचाता है तो उसकी मासिक औसत आय क्या है? देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि average एक्सपेंडिचर दिया है पाँच महीने का, यानी कि हर महीने एक सौ बीस बीस रुपया वो खर्चा कर रहा है, फिर अगले सात महीने यानी कि हर महीने वो एक सौ तीस तीस रुपया खर्चा कर रहा है। अब जब वो बचाता है तो ये महीने के रूप में नहीं दिया गया, ये पूरे साल का दिया है। इन्होंने पूरे साल का कितना दे दिया जी, दो सौ नब्बे दे दिया हुआ है। पूरे साल में इन्होंने क्या कि चलो जी पूरे साल में दो सौ नब्बे रुपया बचाता है। अब आपको बताना है कि उसकी मंथली इनकम कितनी थी, average मंथली इनकम क्या थी। यहाँ पे मंथ में डेटा दिया है और यहाँ पे साल में डेटा दिया है और आपको मंथ में निकालना है। देखिए कैसे करेंगे। हम जानते हैं कि average क्या होता है, equal distribution of things among each other, सबको बराबर बराबर में आप बांट दीजिए, वही तो average होता है। यहाँ पाँच के पास एक सौ बीस है, यहाँ सात के पास एक सौ तीस है, यानी कि पाँच के पास कुछ कम है। इनकम क्या होता है आपके पास, इनकम होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, मतलब जो आप कमाएंगे उसी में से खर्चा करेंगे और बचाएंगे, है ना। इनकम यही होता है ना, खर्चा और आपका बचत, यही तो होता है इनकम। देखिए यहाँ पे ये हमारे पास एक्सपेंडिचर है, ये क्या है हमारे पास एक्सपेंडिचर, और ये क्या है हमारे पास सेविंग, है ना। इन दोनों को जोड़िएगा तो आपके पास इनकम आएगा। ओके, तो यहाँ पे पाँच महीनों का खर्चा 120 है, सात महीनों का खर्चा 130 है। हम से प्लस ही तो करना है ना, इसमें से प्लस ही करना है। देखिए अब इसको क्या करना है, आप ये पूरा साल का दिया है, हमको पूरा मंथ का चाहिए। पूरा मंथ का चाहिए यानी कि average निकालने के लिए आपको 12 से डिवाइड करना पड़ेगा। यहाँ पे 290 दिया हुआ है, 290 दिया हुआ है, 290 12 से डिवाइड होने के लिए बहुत ही ख़राब सा नंबर आएगा। तो ये अगर 240 होता तो कितना अच्छा होता, 240 होता यानी कि हर महीने वो 20-20 रुपया बचाता अगर 240 होता तो। बट ये 50 कहाँ गया? इस 50 को आप क्या करिए, इसको यहाँ पे दे दीजिए, इस 50 को यहाँ पे दे दीजिए। कैसे? अगर आपने इस 50 को यहाँ पे दे दिया तो हर जितने ये पाँच है ना, पाँच महीने, यानी कि पचास रुपया यहाँ पे जो बचा रहा है, हर पाँच महीने दस दस रुपया इसमें ऐड कर दीजिए, यानी कि इसका average कितना हो गया अब 130। ये जो 50 एक्स्ट्रा था यहाँ पे जब आपने लेके आए तो ये 130 हो जाएगा, यानी कि यहाँ का हमको एक्सपेंडिचर मिल गया 130, यानी कि 12 महीने वो कितना खर्चा कर रहा है 130, और हर महीने बचा रहा है 20, इसलिए 130 प्लस 20 उसका इनकम कितना हो जाएगा 150। ये एग्ज़ाम का डेटा दिया हुआ है, एग्ज़ाम में डेटा इसी तरीके से दिए जाते हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप क्वेश्चंस को देखते ही सॉल्व करेंगे कि आपका अप्रोच कैसे होना चाहिए। तो इसको आप बहुत मेथड से सॉल्व कर सकते थे, लेकिन ये वाला बेस्ट मेथड था। आप प्रैक्टिस करिए, आपको भी इस ऐसे मेथड्स आने शुरू हो जाएंगे। क्वेश्चंस को देखते आपको लगेगा कि हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, किस तरीके से सॉल्व करना है, और आप with minimum use of pen and paper और बहुत कम टाइम लगा के आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। I hope आप, आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये वाला क्वेश्चन I think हर तरह के एग्ज़ाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे यूपी यूपीएससी का सी सेट हो, यूपीपीसीएस हो या बीपीएससी, बीएसएससी। ये मैंने क्वेश्चंस देखे हैं कि ssc से लेके इवन सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम तक ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये टेम्परेचर वाला बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। देखिए, the average temperature for the first three week is 27 degree centigrade and of the next three days is 29 degree. If the average of the whole week is 28.5 degree centigrade, what is the temperature of the last day? पहले तीन दिनों का औसत तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और अगले तीन दिनों में 29 डिग्री है। यदि पूरे सप्ताह का औसत साढ़े अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड है तो आखिरी दिन का टेम्परेचर बताइए, तापमान क्या होगा। देखिए कैसे निकालेंगे हम। इस क्वेश्चन में मैंने यहाँ पे लिख दिया है मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे का जो औसत तापमान है वो कितना है 27 डिग्री। थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे को है 29 डिग्री और संडे का हमको पता करना है, ठीक है। संडे नहीं पूछा उन्होंने, पता लास्ट डे क्या है, तो चलिए संडे मान लेते हैं यहाँ पे। और यहाँ से अगर आप यहाँ पे देखें तो पूरे वीक का जो औसत टेम्परेचर दिया गया है वो है 28.5 डिग्री, साढ़े अट्ठाईस डिग्री। तो आप कैसे इसको निकालेंगे?
देखिए सबका पूरे वीक का साढ़े अट्ठाईस होना चाहिए, साढ़े अट्ठाईस पूरे वीक का होना चाहिए। अगर आप इन तीन दिनों की बात करेंगे तो यहाँ पे सिर्फ सत्ताईस हुए हैं, यानी कि इन तीन दिनों में आपके पास कितना माइनस वन पॉइंट फाइव हर मतलब हर दिन टेम्परेचर डेढ़ डेढ़ कम हुआ है, यानी कि टोटल साढ़े चार, तीन इंटू माइनस डेढ़ जो है वो कम हुआ है। अगले तीन दिनों में यहाँ पे देखेंगे तो ये पॉइंट फाइव औसत टेम्परेचर से ज़्यादा हुआ है। कितने टाइम्स में? थ्री टाइम्स में। इसको सॉल्व करिए, ये होगा माइनस साढ़े चार और ये होगा आपके पास डेढ़, तो यानी कि माइनस साढ़े चार और डेढ़ में कितना बचेगा? माइनस तीन। यानी कि औस ये अगर आप पूरे यहाँ से यहाँ तक का आप आगे बढ़ें तो आपको ये पता चलता है कि हमारा टेम्परेचर जो था पूरे या छः दिनों का अभी भी औसत तीन पीछे चल रहा है। यानी कि संडे को आपके पास कितना टेम्परेचर होना चाहिए, तो साढ़े अट्ठाईस तो होना ही चाहिए, साढ़े अट्ठाईस तो होना ही चाहिए क्योंकि ये तो आपको मेंटेन करना ही है। प्लस तीन जो पिछला रह गया था वो भी आप इसमें प्लस कर दीजिए क्योंकि वो तो कम चल रहा है, तो आपके पास कितना हो गया साढ़े इकतीस degree centigrade, option number C answer हो गया। अगला क्वेश्चन है, a cricketer scored 180 runs in the first test and 258 runs in the second. How many runs should he score in the third test so that his average score in the three test would be 230 runs? एक क्रिकेटर ने पहले टेस्ट में 180 रन और दूसरे टेस्ट में दो सौ अंठावन रन बनाए। तीसरे टेस्ट में उसे कितने रन बनाने चाहिए ताकि तीन टेस्ट में उसका औसत स्कोर 230 रन हो जाए? ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से सॉल्व होगा। देखिए, जो क्रिकेटर है पहले मैच में 180 रन मारता है, दूसरे मैच में दो सौ अंठावन रन मारता है। अब तीसरे मैच में बताइए कितना रन मारेगा ताकि उसका औसत जो है जो है वो 230 हो जाना चाहिए, मतलब सब में 230 हो जाना चाहिए। तो यानी कि इसमें उसको बहुत सारे रन मारने होंगे, किसमें, इसमें तीस, तीन में बहुत सारे या बहुत कम, जो भी होगा हम निकालेंगे ताकि 230 230 AVERAGE हो जाए। अगर वो 230 सब में मार लेता तो उसका AVERAGE 230 ही हो जाता, लेकिन नहीं, उसने पहले में कितने 180 रन मारे, यानी कि वो 230 से 50 कम मारे उसने। अब इसने जितना कम मारा उसको अगले मैच में 230 मारना ही होगा और प्लस जो 50 कम मारा था वो भी 50 भी तो मारना होगा ताकि 230 का AVERAGE रह जाए। अगर दो मैचों की बात करें तो 180 रन पहले मैच में मारा, 230 बरकरार रखने के लिए अगले मैच में 230 प्लस 50 पिछला वाला जो रह गया था वो भी मारना होगा। तो वही कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे लगाएंगे। 230 यहाँ पे बरकरार रखने के लिए उसने क्या, देखिए यहाँ पे क्या था, 180 रन मारा यानी कि 50 कम मारा। अगले मैच में उसने दो सौ अंठावन मार दिए, ठीक है, उसने कितना मारा, AVERAGE से अंठावन मार दिए, यानी कि 22 उसने ज़्यादा मारा, ठीक है, सॉरी 28 उसने ज़्यादा मारा यहाँ से दो सौ अंठावन। टोटल आप कैलकुलेट करेंगे तो अभी भी माइनस बाईस पीछे चल रहा है, यानी कि 22 रन औसत से अभी भी कम चल रहा है।
तो तीसरे मैच में उसको 230 तो मारना ही पड़ेगा, प्लस जो 22 कम चल रहा है वो भी मारना पड़ेगा, यानी कि उसको दो सौ बावन रन टोटल बनाने पड़ेंगे, तभी जाके उसका औसत 230 रहेगा तीनों मैचों में। ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, five years ago the average age of Ram and Shyam was twenty years, now the average age of Ram, Shyam and Mohan is thirty years, what will be Mohan age ten year hence. पाँच वर्ष पहले राम और श्याम की औसत आयु बीस वर्ष थी, अब राम, श्याम और मोहन की औसत आयु तीस वर्ष है, दस वर्ष बाद मोहन की आयु क्या होगी ये आपको बताना है। कहने का ये मतलब है पाँच साल पहले राम, श्याम और मोहन की औसत औसत आयु कितनी थी? बीस साल, यानी कि राम, श्याम और मोहन बीस बीस साल के थे, सभी बीस साल के थे ये तीनों। पाँच साल के बाद तीनों क्या हो जाते हैं? तीस साल के हो जाते हैं। आपको मोहन का दस साल के बाद उम्र बतानी है। अच्छा एक बात बताइए, अगर औसत आयु कुछ भी रहे, मतलब जितने साल आप ऐड करेंगे तो हर इंडिविजुअली में उतने साल का ही तो एज बढ़ेगा। मतलब राम अगर बीस साल का था तो पाँच साल के बाद वो पच्चीस का ही होगा ना, पच्चीस का ही होगा। श्याम बीस साल का था तो वो भी पच्चीस का ही होगा, यानी कि यहाँ पे पाँच साल के बाद राम को पच्चीस ही होना चाहिए था, श्याम को पच्चीस ही होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है कि average थर्टी है, इसका मतलब मोहन जो है वो बहुत ज़्यादा है, तभी तो average थर्टी हो गया है। ओके, मोहन कितना ज़्यादा है इस ये थर्टी होने, देखिए यहाँ पे बोला गया कि राम थर्टी है, श्याम थर्टी है, यानी कि पाँच पाँच जो है मोहन के पास दस टोटल ज़्यादा है, यानी कि थर्टी तो मोहन है ही, प्लस पाँच इसका ज़्यादा है, पाँच इसका ज़्यादा है, यानी कि वो फोर्टी है, दस ज़्यादा टोटल फोर्टी है। अब दस साल के बाद इसकी उम्र क्या होगी, चालीस में दस जोड़िए तो कितना होता है, पचास साल। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन भी मिलता जुलता क्वेश्चन है। Average age of A B C D five years ago was forty five years, by joining X present age of all the five is forty nine years, what is the present age of X. पाँच वर्ष पहले ए बी सी डी की औसत आयु पैंतालीस वर्ष थी, एक्स में शामिल होने से सभी पांचों की वर्तमान आयु उनसठ वर्ष, उनचास वर्ष हो जाती है, सॉरी। एक्स की वर्तमान आयु क्या है? देखिए ए बी सी डी की औसत आयु कितनी थी, पैंतालीस वर्ष, और ये कब की बात है, ये पाँच साल पहले की बात है, यानी कि पाँच साल के बाद इनकी उम्र कितनी होनी चाहिए थी, ए भी पैंतालीस का होना चाहिए था, है ना, बी भी पैंतालीस का, सी भी पैंतालीस का और डी भी पैंतालीस का। लेकिन एक्स के आने के बाद इनकी औसत आयु उनचास हो जाती है, यानी कि एक्स जो है वो बहुत ही, मतलब बहुत क्या मतलब कम है, इसलिए औसत जो है घट गया है, पैंतालीस ना होके घट गया है। पिछले वाले क्वेश्चन में क्या हुआ था, बढ़ गया था, ठीक है। इसमें देखिए क्या है कि आयु कितनी हो जाती है हमारे पास, देखिए पैंतालीस में पाँच जोड़िएगा तो पचास पचास होना चाहिए था, पचास होना चाहिए था ना यहाँ पे, सॉरी मैंने शायद पैंतालीस बोल दिया था, यहाँ पे पचास होना चाहिए था, तो आ, कितना है जी यहाँ पे फोर्टी नाइन है, फोर्टी नाइन है, यानी कि एक एक घट गया है, चारों में एक एक घट गया है। तो ये तो खैर फोर्टी नाइन इसका average यहाँ पे अगर हम देखें तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस है ही, लेकिन चार चार घट गया है, मतलब ये चार अपने साथ कम लाया था, इसका मतलब ये 45 इयर्स का ही था। आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the average of seven consecutive positive integers is 26, what is smallest of these. सात लगातार धनात्मक पूर्णांकों का औसत 26 है, इनमें से सबसे छोटा अंक क्या है? तो ये ऑप्शंस दिए गए हैं। देखिए क्या होता है कि जब भी कोई कंसेक्यूटिव सीरीज़ रहे, कंसेक्यूटिव सीरीज़ मतलब लगातार सीरीज़ एक दो तीन चार पाँच छः, तो बीच वाला उसका average होता है। आप इवन नंबर की सीरीज़ भी बताएंगे तो बीच वाला उसका average होगा, बीच वाला जो नंबर होता है। ऑड नंबर की अगर सीरीज़ होगी तो बीच वाला उसका average होता है। प्राइम नंबर की सीरीज़ जो है वो आ, आ, हमारे पास कंसेक्यूटिव नहीं होती, क्योंकि एक प्राइम नंबर फिर दो, उसके बाद तीन, उसके बाद फिर पाँच, फिर सात, फिर ग्यारह, तो वो कंसेक्यूटिव नहीं होता, तो उसका आपको निकालना ही पड़ता है। लेकिन अगर इवन, ऑड या फिर कंसेक्यूटिव नंबर्स आ जाएं तो उसका जो average होता है वो बीच वाला होता है। जैसा कहने का ये मतलब है। इसमें अगर हम बात करें इसका average क्या होना चाहिए, तो आपको देख के लग सकता है कि इन सबको जोड़ के कर दे, नहीं ऐसा कुछ नहीं। ये कंसेक्यूटिव नंबर है, यानी बढ़ते जा रहे हैं, डिफरेंस एक है और बढ़ते जा रहे हैं, तो इसका average कौन सा हो जाएगा? बीच वाला हो जाएगा। ठीक है, या तो बीच वाला अगर बहुत ज़्यादा नंबर है, अगर वो सौ तक चला गया तो क्या करना है आपने, फर्स्ट टर्म, ये लास्ट टर्म और फर्स्ट टर्म को जोड़िए और दो से डिवाइड कर दीजिए, तो ऐसे भी average निकाल सकते हैं। पाँच प्लस एक कितना होता है? छः, और छः को आप डिवाइड करिए दो से तो आपके पास निकल के आएगा तीन, यानी कि तीन average हो गया। या फिर डायरेक्टली आप छोटे नंबर से हैं तो बीच वाला इसका average हो गया। ये वाला देखिए, ये इवन नंबर का सीरीज चलते जा रहा है, मैंने तीन ही लिए, इसका average क्या हो जाएगा? चार, बीच वाला जोड़ के देखिए छः चार दस और बारह, बारह को तीन से डिवाइड करिए तो आंसर आता है चार। ठीक है, दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, छः और दो को ऐड करिए आठ, और आठ को डिवाइड करिए दो से तो आंसर आ गया चार। ठीक है, फिर ये वाला देखिए, इसका average कितना हो जाएगा? पाँच, बीच वाला। ओके, तो जैसे मान लीजिए ये पाँच है ना, सेम इसी तरीके से ये वाला लॉजिक लगाइए, पाँच इसका average आता है। मान लीजिए अगर मेरे पास इस तरीके से संख्या हो, इवन नंबर हो यहाँ पे, तब average क्या होगा, बीच वाला क्या होगा, ये वाला बीच वाला होता है। ठीक है, इसके बीच वाला 2.5 इसका average हो जाएगा। ओके, जैसे दो चार छः आठ का आपको average निकालना है तो average क्या हो जाएगा? पाँच, ये बीच वाला यहाँ पे हो जाएगा पाँच। ठीक है, वही वाला मेथड हमने यहाँ पे यूज़ करके इसका कुछ सॉल्व करना है। अब यहाँ पे हमारे पास जो नंबर्स हैं वो क्या है, सात कंसेक्यूटिव नंबर्स, यानी कि सात का बीच वाला कौन सा होता है आपके पास, ये वाला बीच, यानी कि तीन आगे तीन पीछे है ना, ये वाला बीच वाला, ये यही average है। तो average क्या दिया हुआ है? छब्बीस। आपको बताना है सबसे छोटा क्या है, सबसे छोटा ये वाला है, है ना, तो छब्बीस में से आप तीन माइनस करिए तो कितना आता है? तेईस। Option number D answer.
अगला क्वेश्चन है, the average weight of eight persons increases by 2.5 kg when one of them whose weight is 56 kg is replaced by new person. What is the weight of a new person? आठ व्यक्तियों का औसत वजन ढाई किलोग्राम बढ़ जाता है जब उनमें से एक जिसका वजन छप्पन किलोग्राम है को नए व्यक्ति द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाता है। एक नए व्यक्ति का वजन कितना होता है ये बताना है आपको। देखिए इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आठ लोग हैं, उनका औसत कितना है, कुछ भी हो, मान लीजिए एक्स है, मान लीजिए यहाँ पे एक्स है, एक्स की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, जैसे मैंने मान लिया एक्स है, ढाई किलो इनका औसत जो है वो बढ़ जाता है। कब? जब इनमें से एक आदमी जो छप्पन किलो का है वो चला जाता है और दूसरा आदमी आ जाता है, रिप्लेस कर देता है। तो टोटल कितने रह गए? पहले भी आठ थे, अभी भी आठ ही है, क्योंकि रिप्लेस होके एक गया और दूसरा आ गया। अब जो आया उसकी वजह से क्या हुआ, ढाई ढाई किलो सब में बढ़ गया है, यानी कि जो आया है वो छप्पन किलो से ज़्यादा है, तभी तो औसत सब में बढ़ गया है। यानी कि वो छप्पन किलो से छप्पन किलो है ही, प्लस कितना ज़्यादा है, आठों में ढाई ढाई किलो बढ़ गया, आठों में ढाई ढाई किलो बढ़ गया है, यानी कि छप्पन प्लस बीस कितना हो गया, सेवेंटी सिक्स, वो छिहत्तर किलो का है। तो ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन भी मिलता जुलता क्वेश्चन है। The average age of thirty seven students of a class is seventeen years. When the age of a class teacher is included it becomes eighteen years. What is the age of a class teacher? एक कक्षा के सैंतीस छात्रों का औसत आयु सत्रह वर्ष है। जब कक्षा शिक्षक की आयु शामिल की जाती है तो वो अठारह वर्ष हो जाती है। कक्षा शिक्षक की आयु क्या है ये आपको बताना है। इसमें ये वाला क्वेश्चन हम इसी तरीके से करेंगे। कैसे? सैंतीस बच्चे हैं, सबका औसत सत्रह साल है, सत्रह, हर बच्चे की उम्र सत्रह सत्रह साल है, लेकिन एक टीचर आ गए जिससे क्या हुआ, सबकी उम्र अठारह अठारह साल हो गई। तो आपको बताना है कि टीचर की उम्र क्या है। ऑफ कोर्स जो टीचर की उम्र है वो सत्रह साल से बड़ी है, तभी तो सबकी अठारह अठारह साल हो गई, लेकिन कितनी बड़ी है, ठीक है, कितनी बड़ी है वो बताना है। यानी कि मान लीजिए टीचर तो खुद तो उनका सबका औसत क्या हो गया, अब अड़तीस लोग आ गए ना, अड़तीस लोग आ गए, सबका औसत क्या हुआ, अठारह हो गया। तो टीचर अठारह उनका औसत के हिसाब से उनके पास भी अठारह था, लेकिन सैंतीस में एक एक बढ़ गया, सैंतीस में एक एक बढ़ गया, टोटल कितना बढ़ा, सैंतीस, सैंतीस में एक एक बढ़ गया, तो ये टीचर की उम्र हो गई, सैंतीस प्लस अठारह कितना हो गया, पचपन साल, ऑप्शन नंबर डी। ये वाला क्वेश्चन भी average का है, इसमें थोड़ा सा एलिगेशन का लगेगा। आप मेरा एलिगेशन का वीडियो देखिएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा कि एलिगेशन कैसे निकालते हैं, वहाँ से ये क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। Three science classes A B C take a life science test. The average score of a class A is eighty three, average score of class B is seventy six, average score of class C is eighty five, the average score, score of A B is seventy nine, average score of class B C is eighty one, then average score of class A B C की जो है औसत निकालिए। अब मैं हिंदी में नहीं पढ़ूंगा, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या था, three science classes A B C take a life science test. वो कुछ टेस्ट लेते हैं जिसमें average score class A B का दिया हुआ है, ए बी का दिया हुआ है, बी सी का दिया हुआ है। अब इसको हम एलिगेशन के मेथड से सॉल्व करेंगे। कैसे, देखिए यहाँ पे हम लिख देते हैं ए, बी और सी, ठीक है। ए का कितना average दिया हुआ है 83, बी का average कितना दिया हुआ है 76 और सी का average दिया हुआ है जी 85। पहले ये किस रेशियो में है वो तो निकाल लें। अब रेशियो निकालने के लिए कैसे, ये average से नहीं निकलेगा, इसका रेशियो कैसे निकालेंगे। अब देखिए ए और बी का जो रेशियो है, average है कितना है 79 है, बी सी का average है 81, ठीक है। अब इसमें से इसको माइनस करिए तो कितना आता है जी 3, इसमें से इसको माइनस करिए तो कितना आता है 4, ठीक है। ये ये वाले पार्ट का हमने रेशियो निकाला ए और बी का थ्री रेशियो फोर, और बी और सी का सिमिलरली आप रेशियो निकालिए, ठीक है। 85 में से 81 निकालिएगा तो 4, 4 दिया ही हुआ है तो और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। 76 में से 81 को निकालिए तो कितना आएगा 5, यानी कि ए बी सी का रेशियो कितना है 3 4 एंड 5। मतलब ये बोल सकते हैं कि ए बी सी में जो average स्कोर की बात की जा रही है ना, यानी कि बच्चों की बात की जा रही होगी कि उनके स्कोर कितने आए, तो इस रेशियो में बच्चे हैं 3 4 5 रेशियो में। तो यहाँ पे तो दिया ही हुआ है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है जी, ए का है 83, बी का कितना है जी 76 और सी का कितना है 85। यहाँ पे फिर हम मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं कि सबका average कितना है 76 है, ये वाला मान लेते हैं 76। पर यहाँ पे हम देखते हैं कि 76 से कितना ज़्यादा है, ये सेवन इंटू थ्री ट्वेंटी वन, यहाँ पे कितना है ए तीन है ना, तीन के ती, तीन है, मान लीजिए ए तीन है, बी चार है, सी पाँच है, तो 76 से ये कितना ज़्यादा है 7 ज़्यादा है, लेकिन टोटल कितने हैं 3, तो ट्वेंटी वन ज़्यादा हो गया। यहाँ पे ये कितना ज़्यादा है 76 से 9 ज़्यादा है और है कितने 5, तो ये आपके पास इतने ज़्यादा हो गए और आपने सब में बांट देना है, तो टोटल कितने 3 4 7 5 12। इसको आप कैलकुलेट करिए तो आपके पास ये कितना निकल के आता है sixty six by twelve. Sixty six by twelve कितना होता है, आप इसको कैंसिल आउट करिए ज़रा, 4 और 33 से, 33 को आपने 4 से डिवाइड करना है, तो नहीं सॉरी not 33, इस बाईस, बाईस को आप 4 से डिवाइड करिए तो आपके पास क्या निकल के आएगा फाइव पॉइंट फाइव। ओके, तो हमने 76 माना ही था, 5.5 निकल के आया है, इसका मतलब average कितना हो गया 81.5, या ऑप्शन नंबर 1। फिर ये क्वेश्चन सीरीज़ वाला क्वेश्चन है, देखिए कैसे करेंगे। Average of the first 7 integer in a series of 13 consecutive odd integer is 37. What is the average of entire series?
देखिए ऐसे मैंने लिख दिया, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैंने समझाने के लिए लिखा है। आपको जब प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप बिना ऐसे डंडे मारे भी कर सकते हैं। देखिए तेरह क्रमागत विषम विषम पूर्णांकों की एक श्रृंखला में पहले सात पूर्णांकों का औसत सैंतीस है, पूरी श्रृंखला का औसत क्या होगा? ये कंसेक्यूटिव ऑड इंटीजर है। ऑड इंटीजर मतलब एक, ये अगर ये वन है तो ये थ्री है, ये फाइव है, ठीक है, इस तरीके से ये हमारे पास सीरीज़ में है। इन्होंने पूछा कि पहले सात इंटीजर, यानी कि यहाँ से यहाँ तक आप जाइए, पहले सात, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक जाइए, तो उसका average कितना दिया है, सैंतीस। तो क्या होता है average? बीच वाला होता है, है ना, तो ये सैंतीस है, ठीक है। आप बताना कि पूरे सीरीज़ का, यानी कि तेरह का, का क्या होगा average, तेरह का क्या होगा, बीस का भी बीच वाला होगा, इसका बीच वाला क्या होगा, छठा नंबर, है ना। तो ये ऑड है तो ये दो दो नंबर बढ़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन से थर्टी नाइन, फोर्टी वन और ये फोर्टी थ्री, ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन है, the average of hundred observation was calculated as thirty five. It was found later that one of the observation was misread as 83 instead of 53. The correct average is. सौ अवलोकनों के औसत की गणना 35 के रूप में की गई थी। बाद में ये पाया गया कि एक अवलोकन को तिरपन की बजाय तिरासी के रूप में गलत तरीके से पढ़ा गया था। सही औसत क्या है? देखिए कैसे करेंगे। कितने ऑब्जर्वेशन थे टोटल? 100 ऑब्जर्वेशन थे और उनका औसत कितना था, 35 था, ठीक है। आपने क्या किया, मिसरेड कर लिया, आपने तिरासी पढ़ लिया, होना चाहिए था तिरपन, यानी कि आपने जो है तीस ज़्यादा ले लिया है। average आपके पास पैंतीस है, आपने गणना में क्या किया, तीस ज़्यादा ले लिया, यानी कि आपका जो भी औसत अब आएगा वो पैंतीस से कम ही आएगा। ऑप्शन में देखिए पैंतीस से कम कौन से हैं, डी को छोड़, ये फोर को छोड़ के सभी हैं, ठीक है। तो तीस ज़्यादा ले लिया है आपने, टोटल तीस ज़्यादा ले लिया है, है कितने, हंड्रेड, हंड्रेड में डिवाइड करिए, एक average पे average कितना घटेगा, पॉइंट थ्री, यानी कि पैंतीस में से पॉइंट थ्री निकालिए, थर्टी फोर पॉइंट सेवन आंसर निकल के आता है, ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन है, the average of marks of fourteen student was calculated as seventy one, but it was later found that the marks of one student had been wrongly entered as 42 instead of 56 and another as 74 instead of 32. The correct average is. चौदह छात्रों के औसत अंकों की गणना इकहत्तर के रूप में की गई थी, लेकिन बाद में यह पाया गया कि एक छात्र के अंकों को छप्पन के बजाय बयालीस और दूसरे के बत्तीस के बजाय चौहत्तर के रूप में गलत तरीके से दर्ज किया गया था। सही औसत क्या है ये आपको बताना है। उसमें हमने देखा था कि एक एंट्री गलत हुई थी, यहाँ पे दो एंट्री गलत हुई थी। अगर आपको मेथड पता है तो चाहे एक दो तीन चार जितने भी रहे आप कर देंगे, ठीक है। तो ये मैंने इसलिए दो एंट्री वाले क्वेश्चन भी यहाँ पे लिख लिए ताकि ये, क्योंकि एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं, तो मैंने इन क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है। अभी देखिए इसको कैसे करेंगे।
देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या है कि चौदह जो हमारे पास स्टूडेंट्स है उनका औसत इकहत्तर है, लेकिन यहाँ पे कुछ गड़बड़ी कर दी गई। गड़बड़ी क्या कर दी गई कि राइट क्या था, छप्पन होना चाहिए था, लेकिन आपने एक स्टूडेंट का बयालीस कर दिया, यानी कि यहाँ पे आपने चौदह कम कर दिया। क्या किया आपने, चौदह कम कर दिया, ठीक है, होना चाहिए था छप्पन लेकिन बयालीस कर दिया। वहीं दूसरे स्टूडेंट की बात करें तो होना चाहिए था बत्तीस और आपने कर दिया कितना, चौहत्तर। तो यहाँ पे आपने कितना किया जी, यहाँ पे बयालीस ज़्यादा कर दिया, बयालीस ज़्यादा कर दिया। इसका डिफरेंस कितना था, आप डिफरेंस निकालेंगे तो अट्ठाईस, ठीक है, टोटल अट्ठाईस नंबरों की हेराफेरी की गई है, यानी कि अभी जो ये आपने इकहत्तर निकाला है यहाँ पे अट्ठाईस नंबर जो है वो ज़्यादा है। average की बात करें तो चौदह में हर किसी के पास दो दो ज़्यादा है, दो दो ज़्यादा है, तो दो दो माइनस करिए, सेवेंटी वन में से दो माइनस करिए, आंसर आता है सिक्सटी नाइन, ऑप्शन नंबर थ्री। ये क्वेश्चन भी बड़ा पूछा जाता है, बच्चा पैदा हो गया इतने सालों के अंतराल में, उसकी उम्र बताइए। देखिए कैसे करेंगे, हमने अभी एक एज वाला क्वेश्चन किया था तो उसी बेस्ड पे ये वाला क्वेश्चन भी है। Three years ago the average age of a family of five member was seventeen years. A baby having been born, the average age of the family is same today. The present age of the baby is. तीन साल पहले पाँच सदस्यों के परिवार की औसत आयु सत्रह वर्ष थी। एक बच्चे के जन्म के बाद आज परिवार की औसत आयु समान है। शिशु की वर्तमान आयु है, आपको निकाल के बता। देखिए कैसे करेंगे। तीन साल पहले की बात है, पांच लोग थे परिवार में, सबकी औसत उम्र सत्रह साल थी, मतलब सारे सत्रह सत्रह साल के थे। तीन साल के बाद क्या होता है कि उस बीच में एक बच्चे का जन्म होता है, ओके, तो अब फैमिली की उम्र फिर से सत्रह साल है। ऐसा कैसे हो सकता है? तो आपको बच्चे की उम्र बतानी है, ऐसा हो सकता है। देखिए कैसे, यहाँ पे औसत उम्र सारे परिवार की सत्रह सत्रह साल थी। तीन साल के बाद, यानी कि अगर हर या ये भी सत्रह था, ये भी सत्रह था, तो सभी तो सत्रह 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 के ही होने चाहिए थे, है ना। लेकिन क्या हुआ कि अब अब कितनी हो गई है हमारे पास, सेम है, यानी कि सत्रह साल ही है, ठीक है। तो तीन तीन साल बढ़ना चाहिए था ना, ये होना चाहिए था बीस, ये भी होना चाहिए था बीस, नहीं बढ़ा, यानी कि पाँचों की उम्र में कितना बढ़ना चाहिए था, तीन साल, ये तीन साल, पाँच, मतलब टोटल पंद्रह बढ़ना चाहिए था। पंद्रह बढ़ा नहीं, वो पंद्रह कहाँ गया? वो अगर इसकी उम्र भी सत्रह है तो इसका मतलब ये वाला जो पंद्रह है ना वो इसी में ऐड हो गया है, इसका मतलब ये दो साल का है और ये जो पंद्रह है वो इसी में ऐड हो गया है, यानी कि बेबी की उम्र क्या है, two years. Option number three हमारे पास आंसर हो जाएगा। देखिए आपको average में क्या समझना है कि अगर पूरे ग्रुप का average दिया गया है, ठीक है, अगर कहीं पे कुछ लोगों कम है तो कुछ लोग ज़्यादा होंगे ताकि average सेम रहे, कहीं पे अगर कुछ ज़्यादा है तो कुछ कम होंगे ताकि average सेम रहे, ठीक है। यहाँ पे ये सब क्या थे, ये कम हो गए थे, है ना, बीस बीस से कम हो गए थे, तो इसका मतलब ये वाला जो, ये जो भाई साहब जिनका जन्म हुआ है, ये जो कम हो गए थे, इनकी उम्र कम थी, तभी तो average सभी का लुढ़क गया। बीस ना होने की वजह से, मतलब बीस जो भी होता वो ना होने की वजह से ये कम हो गया, इसका मतलब ये दो ही साल के थे, ये पंद्रह यहाँ पे ऐड कर दीजिए, ठीक है। प्रैक्टिस करिए, आपको ऐसे क्वेश्चंस धड़ाधड़ आएंगे। ये हार्डली अगर आप इन इन चीज़ों पे कमांड कर लेंगे, average का कोई क्वेश्चन उठाइए इन्हीं मेथड से सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों हमारी ये average की जो क्लास थी, औसत की क्लास थी, आपको कैसे लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूँ कि फीडबैक अपना ज़रूर दीजिए, ठीक है। और आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि मैं और भी नए नए मेथड्स और तरीके को लेके आपके सामने आता रहूँ और आपकी मदद एग्ज़ाम में करता रहूँ। आपको आने वाली परीक्षा के लिए आप सबको ऑल the best और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।